नमस्कार दोस्तों, DIvine Rays YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। मैं फादर राजू डोडियार एस वी डी आज विशेष रूप से आज एक विशेष व्यक्तित्व को आपके सामने पेश करता हूं, जिनका नाम है Saint Joseph Freinademetz S V D. जब कभी भी मैं Saint Joseph Freinademetz S V D के बारे में सोचता हूं तो मेरे जहन में एक मुहावरा गूंजने लगता है, जैसा देश वैसा भेष। प्रिय मित्रों, जब कभी भी आप संत जोसेफ की तस्वीरों को ध्यान से देखेंगे तो आप पाएंगे कि ना केवल उनकी वेशभूषा बल्कि उनका सारा व्यक्तित्व एक चीनी लगता है। हाँ, ऐसा ही होता है जब आप किसी कार्य विशेष के लिए अपने आप को संपूर्ण रूप से समर्पित कर देते हैं, आपका सारा व्यक्तित्व उसी देश की मिट्टी में मिल जाता है। सेंट जोसेफ फ्रेनाडिमेट्स का जन्म पंद्रह अप्रैल अठारह सौ बावन में इटली के अपटाई ओइस नामक गांव में हुआ। धार्मिक कार्यों के प्रति उनकी आस्था तथा विश्वास उन्हें अपने परिवार से एक सौगात के रूप में मिला, क्योंकि उनके माता-पिता बहुत ही धार्मिक प्रवृत्ति के इंसान थे। शायद यही कारण था कि संत जोसेफ पल्ली के सभी कार्यों में सक्रिय रूप से भाग लेते थे और इस कदर उनके मन में एक पुरोहित बनने की इच्छा जागृत हो गई। एक पुरोहित बनकर धर्म प्रचार करने का उत्साह उनके मन में था, इसलिए बीस वर्ष की उम्र में उन्होंने सेमिनरी में प्रवेश लिया। पच्चीस जुलाई अठारह सौ पिचहत्तर में एक डायसिशियन पुरोहित के रूप में उनका पुरोहिताभिषेक हुआ। एक डायसिशियन पुरोहित के रूप में उन्हें अपनी मिनिस्ट्री में इतना उत्साह और इतनी संतुष्टि नहीं मिली, क्योंकि उनके मन में एक मिशनरी बनकर कार्य करने का सपना कुलबुला रहा था। और इसीलिए एक दिन जब एक पत्रिका में उन्हें संत आर्नोल्ड जॉनसन द्वारा स्थापित एक नई संस्था के बारे में उन्हें जब ज्ञात हुआ तो उनका मन खुशी से फूला नहीं समाया। उस पत्रिका के द्वारा उन्हें यह पता चला कि यह संस्था मिशनरियों को विदेश भेजती है। उन्होंने बिना समय गंवाए एस वी डी संस्था में प्रवेश लिया।
जब संत आर्नोल्ड जॉनसन ने उनके व्यक्तित्व को देखा कि वे काफ़ी उत्साही, काफ़ी कर्मठ और काफ़ी विश्वासी थे, तो उन्होंने उन्हें चीन देश भेजने का निर्णय लिया। मन में ईश्वर के वचनों को प्रचार करने का जज्बा लिए वे पंद्रह मार्च अठारह सौ उनासी में अपने साथी पुरोहित फादर जॉन आंसर के साथ चीन देश की ओर प्रस्थान किए। वहां पहुंचने के बाद St. Joseph Freinademetz भाषा सीखने में काफ़ी महारत हासिल थी उनको, और बहुत जल्दी ही उन्होंने चीनी भाषा सीख ली और धीरे धीरे करके ना केवल भाषा बल्कि उनकी वेशभूषा, उनका रहन सहन सब कुछ बड़ी सरलता से अपना लिया। और इस प्रकार से वे चीन देश की माटी में इतना रम गए कि वहाँ के लोग उन्हें फू शेनफू के नाम से पुकारते थे। फू का अर्थ है आनंद, प्रसन्नचित, और शेनफू का अर्थ है एक पुरोहित या धर्मगुरु। और इस प्रकार वे एक प्रसन्नचित और आनंद भरे पुरोहित बन गए। मित्रों, संघर्ष हर व्यक्ति के जीवन में आता है। St. Joseph Freinademetz के जीवन में भी संघर्ष आया। जब उनकी ख्याति बढ़ती गई, उनका मिशन सफल होता गया, तो वहाँ के लोगों ने उनका विरोध करना शुरू कर दिया। सन अठारह सौ निन्यानवे में the boxers नामक एक भूमिगत संगठन बहुत ही सक्रिय था और ये संगठन जितने भी विदेश से आए हुए लोग और मिशनरी थे उनके विरोध में था, और जिसके चलते बहुत सारी मिशनरियों को या तो खदेड़ दिया या तो मौत के घाट उतार दिया। St. Joseph Freinademetz को भी कई प्रकार की धमकियां मिलने लगी। कई मर्तबा तो उनको पीटा गया, घसीटा गया, उन पर थूका गया और उनको जान से मारने की धमकी दे दी गई। परंतु सेंट जोसेफ अपने विश्वास में, अपने धर्म कार्यों में अडिग बने रहे। उन्होंने कभी भी नहीं सोचा कि वे चीन देश छोड़कर जाएंगे और इसीलिए वे वहाँ पर लोगों के साथ में हमेशा बने रहे। मित्रों, कठिन परिश्रम, कई दिनों तक पैदल यात्रा और उस समय संक्रमित रोग से पीड़ित लोगों की सेवा करते करते उनका शरीर बहुत ही कमज़ोर हो गया था और धीरे धीरे उन पर भी बीमारी हावी होने लगी। उनकी हालत दिन ब दिन बिगड़ती चली गई। अट्ठाईस जनवरी उन्नीस सौ आठ को उन्होंने अपना देह त्याग कर ईश्वर में वे विलीन हो गए। पाँच अक्टूबर दो हज़ार तीन को संत पिता जॉन पॉल द्वितीय के द्वारा संत आर्नोल्ड जॉनसन के साथ में St. Joseph Freinademetz को एक संत की उपाधि दी गई। प्रिय मित्रों, St. Joseph Freinademetz कहा करते थे कि मैं स्वर्ग में भी एक चीनी बना रहूंगा। उनका एक वाक्य जो दिल के बहुत ही करीब है वो है कि दुनिया में लोग एक ही भाषा समझते हैं, वे है प्यार की भाषा। आज हम सभी के लिए St. Joseph Freinademetz एक प्रेरणा के स्रोत है। जब सारी दुनिया में मार काट चल रही है धर्म, भाषा और क्षेत्र को लेकर, हम ऐसे माहौल में St. Joseph Freinademetz के संदेश को लेकर कैसे दुनिया में शांति और प्यार फैलाएं। आइए St. Joseph Freinademetz से प्रेरणा लेकर हम दुनिया में प्रेम और शांति फैलाएं। मित्रों, इस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर अपने दोस्तों, अपने परिवारों के साथ में शेयर करें। अगर वीडियो आपको पसंद आया तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर अपनी प्रतिक्रियाएं दें। साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।